हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई यूटूब चनल चलिए आज मैं आपको बताता हूं कि हमारे कंपूटर में अगर कोई भी USB डिवाइस को कनेक्ट करता है तो उसको कैसे पता करना है कि हमारे कंपूटर में को USB डिवाइस जो है मुबाइल या पैंड्राइब कनेक्ट हुआ था कि नवह था कौन से डिवाइस कनेक्ट हुआ था और किस टाइम कनेक्ट हुआ था यह सब आमें आजान कर लिया का चाहिए तो उसके लिए हमें सबसे पहले आपने कंपूटर में डिश्ट्री को उपन करना पड़ेंगा उसके लिए पहले अपने क्यूबोर्ड पर यहां पर फ्रेंट्स देखिए, थर्ड ओप्संज देखिए, एच की लोकल मसीन, यह वाला ओप्संज, एच की लोकल मसीन, इसको आपन करना है, और सबसे नीचे वाला ओप्संज देखिए, सिस्टम, सिस्टम को ओपन करना है, और थर्ड ओप्संज देखिए, ट्रिंट कंट्रोल सेट, इसको ओपन करना है, और यहां पर सैकेंड ओप्संज देखिए गाईज, एनम करके लिखा होगा, एनम, एनम करना है, इसको ओपन करना है, सबसे नीचे और ऑप्सन देखिए USB इसको ओपन करना है यह देखिए जो भी डिवाइस इसमें कनेक्ट हुए थे सबी यहां पर आपको सो करेंगे और इसको ओपन करेंगे यह इनके सीरियल नमबर आगे है इसको ओपन करेंगे तो इसके सीरियल नमबर यहां पर यह इसका सीरियल नमबर जो है सो करेंगे और इसके अगर डिटेल में जानकर चाहिए तो इसके ओपर रैट क्लिक करें इसको ए कि इसका एक टेक्स्ट फाइल बना लें कोई सब इसको नाम देदें कि डेश्टॉप में हम ले लेते हैं यह देखिए यह ओ टेक्स्ट फाइल है उस डिवाइस का हमाई हम डिटेल में जानकरी हमें यहापर मिल जाएगी यह उसको सेलेल नमण नमब्र है कब यह क्रेक्ट हुआ था उसका डेड़ भी यहापर सोग कर रह यह किस टाइम क्रेक्ट वंच Corporate उसका टाइम यहां पर guy कर रहे और डिवाइस का नाम जो है यह सोग कर रहे ही यह ई जो है डिवाइस का नाम है ऐसे हम कोई भी अगर यूस्बी डिवाइस हम पर कनेक्ट होती है तो हम ऐसे उसका डिटील में जान कर लिए हम देख सकते हैं हम आगरे को घंगरे को अगरे की अगर्णार कर दो हम आगरा।